This is seventh video of your chapter number seven ठीक है? इसमें हमारा जो ये वाली एक्सरसाइज है, इसका लास्ट क्वेश्चन रह गया था, जो हमें कॉपी में ही करना है, और मैंने आपको बोला था कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। तो फोर्थ क्वेश्चन हम कैसे करेंगे? आपको थर्ड एंगल फाइंड करना है, ठीक है? ये होगा कैसे एंगल सम प्रॉपर्टी से। अब कैसे होते हैं क्वेश्चन सबसे पहले आप ए पार्ट डालेंगे, ठीक है? इसमें आपको थर्ड एंगल फाइंड करना है, ठीक है? थर्ड एंगल अब मैंने आपको बताया था कि ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी होती है कि जब आप अच्छा अगर मैं आपको बोलूं कि मेरे पास टोटल टॉफीज सिक्सटीन है, ठीक है? और मेरे को ये, मैंने तीन जनों में बांटी है, इनके पास तो टेन है, इनके पास टू है, तो इनके पास कितनी होगी? तो आप क्या करोगे, आपको पता है टोटल तो सिक्सटीन ही थी, अब ट्वेल्व इनके पास है तो बची हुई इनके पास ही होंगी, राइट? तो आपने क्या किया, ट्वेल्व को इसमें से माइनस कर दिया, तो आपको पता चल गया इनके पास फोर है, राइट? ऐसे ही करेंगे, है ना? अगर मैं बोलूं कि टोटल, अगर मैं आपको प्ले ग्राउंड में लेके जाऊं, मैं बोलूंगी टोटल बॉल्स मेरे पास सिर्फ टेन है, तो मैं एक बॉय को दे दूं सिक्स बॉल्स, एक बॉय को दे दूं टू बॉल्स। अब मैं बोलूंगी कि इस बॉय को कितनी मिलेंगी, आपको पता है टोटल टेन ही है, सिक्स तो इनको मिल गई, टू इनको मिल गई, तो सिक्स सेवन एट तो बट चुकी है, कितनी बच गई, टू बच गई, तो इनको टू ही मिलेंगी, ठीक है। ऐसे ही हम इसके साथ करेंगे। जब आपको पता है कि ट्राइंगल के सारे एंगल्स मिला के कितने होते हैं, वन एट्टी, यानी टोटल एंगल कितने होते हैं, वन एट्टी। अब इसमें से दो तो आपको दिए हैं, तो जो बच गया वन एट्टी में से वही होगा थर्ड एंगल, ठीक है। तो हम ऐसे इसको निकालेंगे, मगर निकालेंगे किस तरीके से, देखो दो एंगल आपको दिए, सबसे पहले आप क्या करेंगे, triangle A, sorry angle A plus angle B plus angle C, ये तो तीन एंगल हो गए किसी भी ट्रायंगल के, इनको जब ऐड करेंगे तो कितना आता है, वन एट्टी। और प्रॉपर्टी कहाँ लिखते हैं, यहाँ पर क्या लिखेंगे, एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। ये अब एंगल ए कौन सा है, फर्स्ट वाला उठा लो, यहाँ पर एंगल ए की जगह लिख दो 90 डिग्री, एंगल बी की जगह लिख देते हैं 25 डिग्री। अब एंगल सी हमें नहीं पता है, तो जब हमें कोई चीज़ नहीं पता होती तो हम उसको वैसे ही उतार देते हैं, फिर इक्वल टू है तो इक्वल टू, फिर 180 है तो 180, ठीक है। <coughs> अब आप देखेंगे क्या करते हैं बेटा हम, कि जो चीज़ें हमें पता होती है ना हम उसको नीचे लिखते जाते हैं, ठीक है।
जैसे आपको एक एंगल ए की वैल्यू पता थी तो हमने एंगल ए को नीचे लिख दिया, ठीक है? एंगल बी की वैल्यू पता थी तो एंगल बी का डिजिट लिख दिया, फिर प्लस का प्लस, एंगल सी हमें नहीं पता तो एंगल सी का एंगल सी लिख दिया, फिर उसके बाद इक्वल्स टू लगाए तो नीचे भी इक्वल्स टू, वन एटी लिखा है तो नीचे भी वन एटी। अब हम देखेंगे कि हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, क्या ये दोनों प्लस हो सकते हैं? हाँ हो सकते हैं, ठीक है। तो जब आपने इसको ऐड किया तो क्या आया? यही आया, ठीक है। अब इन दोनों को तो हमने ऐड कर दिया तो ये दोनों डिजिट्स तो ऐड हो गई, प्लस हो गई। अब इसके बाद क्या लिखा हुआ है? प्लस लिखा हुआ है। ये क्या लिखा है? एंगल सी इक्वल टू का इक्वल टू वन एट्टी, ठीक है। अब मेरे को एक बात बताओ, वन इसमें और कुछ तो नहीं हो सकता, राइट? यहाँ पर तो ये प्लस है, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया था, हमेशा इक्वल टू साइन चेंज कर देता है, ठीक है। तो एंगल सी के साथ ये क्या हो रहा है, एंगल सी को अगर मैं इधर ले जाऊँगी तो कुछ फायदा होगा? नहीं होगा। हमेशा देखो ये देखना, ये अल्फाबेट है और ये है डिजिट, तो डिजिट के साथ तो डिजिट ही जाएगी, अल्फाबेट के साथ जाएँगे अल्फाबेट। तो ये है डिजिट, क्या यहाँ पर कोई डिजिट है? ये है। तो हमें एक डिजिट को दूसरे डिजिट के पास लेके जाना है, मगर कब जाएगी? क्योंकि बीच में इक्वल टू है। तो इक्वल टू हमेशा क्या कहता है, अगर आप मेरे, ये है लेफ्ट हैंड साइड क्योंकि ये लेफ्ट की साइड पड़ता है, ये है राइट हैंड साइड क्योंकि ये राइट के साइड पड़ता है, ठीक है। हमेशा क्या बोलती है इक्वल टू, क्या बोलता है कि अगर आप मेरे एल एच एस में से, यानी इक्वल टू के लेफ्ट साइड में से कोई राइट साइड में चीज़ आप लेकर जाओगे तो हमेशा उसका साइन चेंज कर दोगे। तो ये तो 180 था, ये तो राइट में ही था, तो ये तो राइट में ही रहेगा, ठीक है। अब ये हमारे पास लेफ्ट में था, मेरे को मगर चाहिए तो राइट में, तो मैं यहाँ से क्या बोलूँगी, प्लीज़ मेरे को ले जाने दो, और इस ये क्या बोलेगा इक्वल टू, तो इसका साइन चेंज कर लो। तो यहाँ पर प्लस में था, यहाँ के माइनस में, ठीक है। तो जब आप इसमें को माइनस करेंगे तो एंगल सी आपको मिल जाएगा। जब इसको माइनस किया, अगर आपको ऐसे आता है ऐसे करिए, वरना साइड में आप कहीं पर भी रफ में ये कर सकते हैं। जीरो है तो कैरी आ गया, इसका सेवन बन गया, ठीक है। तो टेन में से फाइव गए फाइव, फाइव सेवन में से बन गया सिक्स, तो कितना आ गया सिक्सटी फाइव डिग्री, ठीक है। अब जो आपका आंसर है उसको आप बॉक्स में बंद कर दीजिए, ठीक है बेटे। ऐसे आप करेंगे, ठीक है, हर एक क्वेश्चन को। मैं आपको एक और एग्जाम्पल दे देती हूँ, या इसमें से ही उठा के दे देते हैं, ठीक है। वन ज़ीरो फाइव डिग्री है आपको एक एंगल और फोर्टी फाइव डिग्री आपको दूसरा एंगल, ठीक है। तो वैसे ही लिखेंगे, angle A plus angle B plus angle C, कितना वन एट्टी। हर किसी में ये फर्स्ट लाइन लिखनी है, किस चीज़ से वन एट्टी है, एंगल सम प्रॉपर्टी। और अगर आप बोल बोल के लिखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ताकि जब भी आपकी वीडियो कॉल हो तो आपको याद ना करना पड़े, वो चीज़ आपको याद हो, ठीक है। ए पता है वन ज़ीरो फाइव, बी पता है प्लस का साइन है ना एंगल ए के बाद तो मैं नीचे भी प्लस लगाऊँगी। क्या है? फोर्टी फाइव यहाँ पर भी। अब एंगल सी मेरे को नहीं पता। आप किसी की भी जगह लिख सकते हो, कोई भी दो एंगल की जगह डिजिट लिख सकते हो, ठीक है? अब इक्वल टू है तो वन एट्टी ठीक है? अब यहाँ पर डिजिट और डिजिट है तो डिजिट और डिजिट आपस में ऐड हो सकते हैं तो कितना आएगा? वन फिफ्टी ठीक है? ऐड करके आप एक बार चेक भी कर सकते हैं कभी कभी मुझसे भी गलती हो जाती है, ठीक है? अब ये है हमारे एलएचएस में, ये है आरएचएस में, यानी ये लेफ़्ट साइड में है और ये राइट साइड में है, ठीक है? तो लेफ़्ट साइड से राइट साइड में ले जाने के लिए हम क्या करेंगे? डिजिट का साइन चेंज, ये तो राइट में ही है तो इसको तो ऐसे ही उतार दो। अब ये है लेफ़्ट में, इसको इधर लाना है तो साइन किसका चेंज होगा? जिसको लाए हैं, ठीक है? तो जब आप माइनस करोगे तो ये आ गया, फिर इसको बॉक्स में बंद, ठीक है बेटे? ऐसे आपको ये बचा हुए दो क्वेश्चन भी करने हैं, ठीक है? इसके बाद हम पढ़ते हैं क्वाड्रिलेटरल्स के बारे में। क्या होते हैं क्वाड्रिलेटरल्स? क्वाड्रिलेटरल्स का मतलब होता है एक फोर साइडेड पॉलीगन, यानी कोई पॉलीगन तो मैंने आपको बता दिया, एक क्लोज फिगर, अब उसकी दो साइड भी हो सकती है, चार साइड भी हो सकती है, पाँच भी, छह भी, सात भी, दस भी, ग्यारह, बारह, कितने भी हो सकती है। मगर क्वाड्रिलेटरल कौन सा होता है? एक क्लोज्ड पॉलीगन जिसके सिर्फ़ और सिर्फ़ चार साइड हो। अब चार साइड वाले कौन से क्लोज फिगर होते हैं? रेक्टेंगल होता है, स्क्वायर होता है। अब ऐसा टेढ़ा टेढ़ा रेक्टेंगल, रोम्बस बोलते हैं, रोम्बस होता है और एक होता है पॉलीगन, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक और दिया हुआ है ट्रेपीजियम, ठीक है। ये पाँच जो हैं आपको अभी पढ़ने हैं क्वाड्रिलेटरल्स में, ठीक है। तो अब मैं एक एक करके आपको बताती जाती हूँ। रेक्टेंगल का हमें क्या पता है कि सारे एंगल्स जो होते हैं इसके राइट एंगल होते हैं। ये भी राइट एंगल, ये भी राइट एंगल, ये भी राइट एंगल और ये भी राइट एंगल। ऑपोजिट साइड जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं। पैरेलल मतलब जो रेलवे ट्रैक की तरह, यानी ऐसे कहीं से कहीं से पे ज़्यादा गैप, कहीं पे कम गैप, ऐसे नहीं। पैरेलल मतलब होता है यहाँ पर जितना गैप वहाँ, यहाँ पर भी इतना गैप, ठीक है, यहाँ पर भी इतना गैप, यहाँ पर भी, रेलवे ट्रैक की तरह, ठीक है। कहीं पर भी रेलवे ट्रैक का जो बीच का गैप होता है दो पटरियों के बीच में, वो बड़ा छोटा नहीं होता, वरना रेल पलट जाएगी, ठीक है। तो पैरेलल मतलब रेलवे ट्रैक की तरह बराबर हर तरफ़ से, तो ये भी और ये, यानी जितना ये होगा उतना ही ये इसके बीच का गैप होगा, तो पैरेलल होती है। ऑपोजिट साइड्स मतलब उल्टी साइड्स, यानी इसके ऑपोजिट ये, इसके ऑपोजिट ये, ठीक है, सामने वाली।
और ऑपोजिट साइड्स बराबर भी होती हैं। जितनी ये होगी उतनी ही ये होगी। जितनी ये, अगर ये फाइव सेंटीमीटर है तो ये भी फाइव सेंटीमीटर, ये थ्री है तो ये भी थ्री, ठीक है। ये है रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी, ठीक है। आपको फिगर बनाना है, इसके सामने ये लिखना है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे स्क्वायर के बारे में। स्क्वायर क्या होता है? स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल होती है, हमें पता है। ऑपोजिट साइड्स क्या होती है? पैरेलल होती है। ये इसके पैरेलल, यानी जित इन दोनों के बीच में बराबर गैप हो, ठीक है। All angles are right angle. अब ये सारे एंगल भी कितने होते हैं? राइट एंगल, है ना। स्केल से बनाते हो ना, बिल्कुल सीधा। पैरेललोग्राम। अब पैरेललोग्राम क्या बोल, क्या होता है कि इसकी ऑपोजिट साइड्स बराबर होती है, इक्वल होती है और पैरेलल भी होती है, ठीक है। सिर्फ यही है, बराबर भी और पैरेलल भी, ठीक है। गैप इतना ही है। देखो अब ये ऐसी है तो ये भी ऐसी है, तो बराबर गैप, ऊपर से भी बराबर गैप और इक्वल। 90 डिग्री जो है ये नहीं बनाता है, ठीक है। सिर्फ पैरेललोग्राम का क्या होता है कि ऑपोजिट साइड पैरेलल है और इक्वल है। अब आता है रोम्बस। रोम्बस में सारी साइड्स स्क्वायर की तरह होता है, बस टेढ़ा होता है। स्क्वायर में सारी साइड्स इक्वल होती है, रोम्बस में भी सारी साइड्स इक्वल होती है। ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होती है, इसमें भी ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होती है। सिर्फ सारे एंगल जो है, क्योंकि ये सीधा नहीं होता तो राइट एंगल नहीं होता पैरेलल इसमें रोम्बस में, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं ट्रैपीजियम। ट्रैपीजियम क्या होता है? A quadrilateral with one parallel, one pair of opposite sides parallel. Trapezium में क्या होता है, सिर्फ एक ही, देखो ये साइड्स कैसी है, ये यहाँ जा रहा है और ये यहाँ जा रहा है, क्या ये पैरेलल है? नहीं। पैरेलल का मतलब क्या बताया था, जितना यहाँ गैप उतना यहाँ गैप। तो यहाँ पर क्या है, सिर्फ एक पेयर जो है वो पैरेलल है। देखो ये और ये, यानी इन दोनों का गैप बराबर है, ठीक है। ये है पैरेलल, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक ये गैप बराबर होगा। यहाँ पे भी चाहे ये लाइन छोटी है, यानी अगर आप इसको बड़ी कर दोगे, ऐसे डॉट डॉट बना दोगे, अपनी मर्जी से लाइन बड़ी करोगे तो हमेशा बराबर होगी, ठीक है। तो ट्रैपीजियम में क्या होता है, सिर्फ एक ही पेयर ऐसा होता है जो पैरेलल होता है, ठीक है बेटे। आपका जो चैप्टर है वो यहीं पे फिनिश होता है। ये आपको सारी प्रॉपर्टीज पिक्चर्स के साथ आपको अपनी कॉपी में बनानी है। आपको ये प्रैक्टिस के लिए दिया हुआ है, ये आप अपनी बुक में करेंगे, ठीक है, ताकि आपको ट्रैपीजियम ये क्वाड्रिलेटरल्स की अच्छे से रिवीजन हो जाए, ठीक है। आपका जो वीडियो कॉल होगा बेटा, आपका वीडियो कॉल होगा, ठीक है, और उसमें आपको सरप्राइज टेस्ट लिया जाएगा कि रोम्बस क्या होता है, ट्रैपीजियम क्या होता है, हर एक चीज़ आपको सरप्राइज टेस्ट में ली जाएगी, तो ढंग से आप याद करिएगा, ठीक है। आपका जो चैप्टर है बेटा वो यहीं पर फिनिश होता है। आपको ये कुछ कुछ एक्सरसाइज दी हुई है और प्रैक्टिस चीज़ें दी हुई हैं, ये आपको खुद से अपने पूरे चैप्टर में फिल करनी है, ये आपको बोला नहीं जाएगा, ये आपको वर्कशीट है, ये भी आपको खुद से अपना फिल करना है, ठीक है।